चालो इतियास जान्वा मट्टे बिजू शूप योगी छे तेनी पन महीती लईए सालवारी इतियास मां समयनु खुबज महत्व जे कोई पन घटनाने स्थड औने समय साथे जोडवा मां आवे जे एटले के सालवारी सालवारी इतियास मां बवज अग्यत्यनी वस्तू छे कोई पन घटना क्यारे बनी केटला समय पेला बनी एने केटलो समय थयो आ बदु जान्वा माटे आपणी पासे तेनू योग्य तारिक वर्स अथवा अमुक वर्सो पेला एनो योग्य वव जोईए महीती ववी जोईए तो आज शाल वारी द्वारा आपने इतियास ने चोकस खतनावो ने योग्य रिते गोठ़वी शक्ये छीए अने इतियास नू अलेखन करी शक्येए ुप्यों आपने मुख्यत्वे वार तारीक महिनों अने वर्स तरीके करीए छी दाखला तरीके आजे 20 जून गुरुवार 2019 आपने ख्रिष्ति केलेंडर नो उप्योग करिया छिये जेने इस्विशन केवामा आवे छे अथवा एने AD पन केवामा आवे छे ख्रिष्ति केलेंडर नो उद्वव इस्विशन बेजार ओगनिश एटले के इस्विशन जन्म ना बेजार ओगनिश वर्ष पसी नो शमय परन्तु इत्यास तो आ पहला नो पन तो शु इत्यास खाली आटलाज वर्ष वर्ष नो अथो तो एना माटे आपने एने BC तरीके जानिया छिये BC एटले बिफोर क्राष्ट बिफोर क्राष्ट एटले के इस्विशन जन्म पहला नो शमय दाखला तरीके आपने एव कईये के समराट अशोक नुशासन भारत्मा इस्विशन पूर्वे 300 मा हतु तो एनो मतलवे ओ थयो के इस्विशन जन्म पूर्वे ना 300 वरस एटले के अत्यार ना समय प्रमाणे गणिये तो अत्यार ना 2000 वरस तता इस्विशन जन्म पहला ना 300 वरस एटले के कूल 300 वरस पहला भारत्मा समराट अशोक नुशासन हतु आपने मुख्यत्वे आ इस्विशन वाडा केलेंडर नो उप्योग करिये छे चालो आपने वधारे माहिती मेडविये के जहना द्वारा आपनने आ सालवारी नो ख्याल स्पश्ट आवे सदी सदी एटले 100 वरस नो समय इस्विशन जन्मबात इस्विशन एक थी इस्विशन सो एटले के पहली सदी इस्विशन 101 थी इस्विशन 200 एटले के बिजी सदी अने अत्यारे जे आपने सदी मा जिवी रहा ची इस्विशन 2001 थी इस्विशन 210 जे सदी कहवामा आऊचे तो आ सदी नो ख्याल आपने स्पश्ट थसे तो आपने AD अने BC नो ख्याल वधारे स्पश्ट करी शक्षू चालो आपने चाट द्वारा माहिती मेडविये अहियां आप जोई शको छो सुन्य इस्विश्ट नो जन्म AD इस्विश्ट ना जन्म पसी ना वर्स हो पहली सदी बीजी सदी अने अत्यारे एक्विश्मी सदी अने इत्यास तो आपनो लाखो वर्स पुरा नो छे तो ए पहला आपनी पासे समय नू काई योग्य केलेंडर नो आतू एटले आपने एने बीसी तरीके एटले के इस्विशन पूर्वे तरीके ओडखिये छे जैने केवा मावे छे एटले के इस्विशन पूर्वे पहली सदी इस्विशन पूर्वे बीजी सदी इस्विशन पूर्वे त्रीजी सदी दाखला तरीके आपने जोयू के समराट अशोग इस्विशन पूर्वे त्रीजी सदी माँ थाई गयो तो त्रेविशो वर्स पहला समराट अशोग पार आपखवामाँ आवे छे, CE एटले, common era, एटले के साधारन यूग, मतलब इशुख्रिष्ट ना जन्म पसी नो यूग, अने BCE एटले, before common era, एटले के इशुख्रिष्ट ना जन्म पहला नो यूग, एटले के सामान्य के साधारन पूर्वे नो यूग, तो आम सालवारी इतियास्त मां खुबच अगत्यनी वस्तु छे, कोई पन घटना, अथवा कोई पन इतियास्त नो आपनी पासे योग्या समय अशे, तोज आपने तेने योग्या अलेखन करी शकी छुँ, दाखला तरी के कोई पन राजानों सासन कारोई, तो तेमा तारीक, वर्स अने सालवारी खुबच अगत्यनी वस्तु छे, ए सिवाई, आ सदियोना अभ्यास द्वारा, आपने एक सदी थी विजी सदी मां, केवा केवा परिवर्तनों आविया, मानविनी अंदर, केवा खोराक, पोशाक, खेतिवाडी, नगर्रचना, वगेरेमा केवा परिव जो अपावा माटे, खुब अज उप्योगी माहीती छे, आपने मुख्य, खृष्ति केलेंडर नो उप्योग करिये छे, परन्तु आपने आपने पोतानू अलग केलेंडर पाण, उप्योग करी रहा छे, अहीं आप जो दाखला तरी के, आपने विक्रम समंत, बेजार अने विविद प्रदेश ना लोको रहे छे, दरेक पोताना धर्म प्रमाणे पन अलग-अलग केलेंडर नो उप्योग करता रहा छे, तमे जो इशको छो वाया, इसलामिक केलेंडर, पार्सी, विक्रम समंत, एटले के हिंदु केलेंडर, खृष्ति केलेंडर प्रमाणे अत साउच्छोने चालिस्टनू वर्ष चली रहे छे, पार्सी वोवना वर्ष प्रमाणे अतियारे तेर्सोने अठियासी नू वर्ष चली रहे छे, आम दरेक धर्म ने पोतानू अलग-अलग केलेंडर पन उप्योग करी रहा छे, जेनो उद्बव, जे ते समय ना शासको द् पारा विक्रम सवन्त नी शरुवात करवा मावियती, औने त्यार थी आपने विक्रम सवन्त तरीके ने उडखिये छिये, आम आपनो इतियास तो इशुख्रिष्टना जन्म पहलानो पन तो, औने त्यारे पन आपने केलेंडर नो उप्योग तो करता जता, आम शालवारी एक इतियास जान्वानो औने तेने योग्यक्रम मा आलेखवा, खुबज अगत्यानी माहिती, त्यामज दस्तावेजो बनावा माटे, खुबज अगत्यानी वस्तु छे, चालो, इतियास विशे, हजू पन आपने एक रस्प्रद माहिती मेडविये, औने जहना द्वारा प उत्तावगना गाम अने शेहरना नाम साथे, पन इतियास जोड़ायेलो छे, कोई पन गाम अथवा शेहर, तेना नाम पाछड पन इतियास जोड़ायेलो छे, धाखला तरीके, आपने जोईए, के आपना देशनु नाम भारत, अथवा इंडिया, तरीके आपने एने उणख तो आनी पाछड पन इत्यास रहेलो छें। इंडोस तरीके ओड़कता आता अने ग्रिष्णालो को सिंदु नदीने इंडस तरीके ओड़कता आता तेओ आ नदीना किनाराना पस्चिम भाग ने इंडिया थी ओड़कता अता आइटले के सिंदु नदीना किनारानो जे पस्चिम भाग छे जे आपनों देश अत्यारे छे तेने इराणियो औने ग्रिष्णालोको इंडिया तरीके उड़कता दा अने त्यार थी आपड़ा देश्णु नाम इंडिया एवु उडखाई छे आ सिवाई रुगवेद नी अंदर भारत नामनो उल्लेक जोह मड़े छे संस्कृत ना प्राचिन ग्रंद रुगवेद नी अंदर एवु लखवामा आवियू छे के भरत नामनो मानव समू उत्तार पस्चिम भागमा आविने वसेलो तेमना नामु पर्थी आपनो देश भारत तरीके ओडखाई छे आ सिवाई एक एवी लोकवाई का पन छे के भरत नामनो महान प्रतापी राजा आ देश पर राज्य करतो हो आथी आपना देश नू नाम पारत पाडवामा आवेलू एवी जरीते अमदावाद एहमच्चा नामना बाद चाहे बंदावेल हो आथी आपना आ शेहर नू नाम एहमदाबाद अने कारक्रमे अमदावाद थाई गयेलू आवी जरीते पावनगर नू नाम महाराजा पावसी जिये बंदावेल नगर हो आथी तेमना नाम उपर थी आ नगर ने पावनगर केवामा आवेलू हुँ जिया थी आवुछू मारू गाम आदपूर एटले के आदपूर नाम चेहिनो ना प्रथम तिर्थंकर एवा फगवान आदिनाथ दादाए अही थी सेत्रुणजेगिरी मडानी यात्रा करेली तेमज अही आपोत्ते सिद्धी प्राप्त करेली ओवा थी आ गामनू न मजा पड आवशे आम आपने कोई पन भूमी ना नाम साथे इतियास द्वारा जानी शकीए चीये चालो बाड मित्रो हवे आपने एक प्रोजेक्ट कारिय खरीए प्रोजेक्ट नू नाम छे चालो श्ठानीक इतियास जानी है एटले के आपनो आजुबाजुनो इतियास जानवनू आपने काम करिए औने आपने शव ना-ना-ना-ना पुरातत्व सास्त्रियों बनी जेहे आमाटे आपने शव अलग-अलग लोकों ने अलग-अलग श्थड प्रेश्ण लई शकाए जोईए पेलू के तमारा गामनु नाम के विरते पड़ियू ते जानो आ माटे तमें गाम मा कोई व्यक्ति, कोई व्रुद्ध व्यक्ति अथवा कोई चानकार व्यक्ति नो संपर्क करी अने माहिती पण मेडवी शको छो आ सिवाई गामनी अंदर रे तमें बदा लोक्साई तियाने लोक डाईरातो जोता छे शो, एबावा पण आपन आपन क्यआ श्थानी की त्याश जानवां मड़े छे, जे जे नू आले खन पुरावना आभावे आपने क्यां करी शक्या नती, पण आपने तेने जानी शक्ये चे, आ सिवाई तमारा गा गाम मा पाडिया जेवा स्मारकों होई तो तेनी माहिती पण आपणे आमा लई शक्किये आपणा तो गुजर्यात नी अंदर अने खासकरीने शवराष्ट मा तो धरेक गाम नी अंदर पाडियाओ जो अमडे छे लोकवार्ताओ द्वारा पणा पणने इतियास जानमा अमडे अने लोक्षा इतिया द्वारा अपनने इतियास जानमा मडे छे लेके पाडियाओ द्वारा आपनने जेते गाम नो स्च्कृतिक और घट्ना इतियास जानमा मडे तो तेनो पन स्थापणा नो अने टेनी स्थापणा कोने करी, तेना विशेनी महिती मेडव, जो आपने इत्यास ने समझछू, तोज आपने वर्तमान मां प्रागती करीशक्षू. एतले इत्यास चानो आपना माते खुब जरूरी छे, अने आप रथम पाठ अहीं आपने पोल्ण करिये छे प्रिय छात्रों को मेरा नमस्कार कैसे है आप सब मैं आशा करता हूँ कि आप सब सकुसल एवं स्वस्त होंगे छात्रों क्या आपको कहानी सुनना अच्छा लगता है मुझे पता है कि आप सब को कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता है तो चलिए हम सब एक कहानी देखते हैं वीभू जंगल में रहते थी वहां उनकी कुटिया थी जंगल सिम्रिक कुटिया के पास आ जाती वी उनको हरी हरी खास चन्ने देती म्रिक वहां दोडते भागते वी पेर के ठंडी चाया में आराम करते वीभू म्रिगों को देख कार बहुत खुश होते एक दिन वीभू आम के व्रिक्ष की चाया में बैठे थे दो म्रिक भागते हुई आए वी डरे हुई थे वी आकर व्रिक्ष के तेछे चुप गए वीभू ने देखा एक शिकारी हाथ में बंदूक लुए आ रहा है वी बोले रुक जाओ यहां शिकार करना मना है मैं शिकार करने आया हूँ मैं नहीं मानूँगा इन म्रिकों को ले कर ही जाओंगा ये म्रिक मेरे पास आये है मैं इन म्रिकों की रक्षा करूँगा तुम पहले मुझ पर गोली चलाओ हैं नहीं ऐसा नहीं हो सकता तो फिर लोट जाओ इसी में सब का भला है मैं आपकी आग्या मानूँगा मैं अब किसी जीव को नहीं मारूँगा जी ते रहो पुत्र तु शिकारी ने म्रिक को नहीं मारा अच्छा काम किया अच्छी थी ना कहानी प्यारे बच्चों कैसी लगी आपको कहानी बहुत ही अच्छी कहानी थी ना हमने देखा कि एक शिकारी शिकार करने के लिए वन में आया लेकिन साधु ने उसे समझाया कि हमें दूसरे प्राणियों को नहीं मारना चाहिए अहिंसा पर्मो धर्म हम अहिंसा ही परम धर्म है अगर हम किसी को जीवन नहीं दे सकते तो हमें उनका जीवन छेनने का भी कोई अतिकार नहीं है संसार के सभी प्राणी, पक्षी, जीव जन्तों को जीवन जिने का समान अतिकार है ये बात श्रीकारे ने भी मान ली उसने साधू को वचन दिया कि वो अब कभी किसी प्राणी पक्षी का कभी श्रीकार नहीं करेगा दोस्तो मैं अब कहानी में से आपको एक सरल प्रश्ण पुछूंगा देखते हैं कौन इसका पहले उत्तर देता है मेरा प्रश्ण है साधू ने श्रीकारी को क्या सीख दी साधू ने श्रीकारी को सभी प्राणी पक्षी और जीव जन्तूओ के प्रती दया भाव रखने की सीख दी तो विद्यार्थी मित्रो अब हम कक्षा छे के हिंदी विशे की प्रथम इकाई दयालू श्रीका अध्येन करेंगे एक बहुत घना जंगल था एक दिन एक शिकारी उस जंगल में शिकार करने आया जंगल में उसने एक सुंदर हिरनी को देखा हिरनी ने एक छोटे शावक को जन्म दिया था हिरनी और शावक घूम रहे थे शिकारी हिरनी का शिकार करने के लिए बंदोग से गोली चलाता है गोली हिरनी की तांग में लगती है हिरनी भागती भी नहीं और वहीं बैठ जाती है शिकारी दोड़ता हुआ हिरनी के पास आता है उसने देखा कि हिरनी की आँखों में आसू निकल रहे हैं और एक बहुत छोटा शावक उसके पास बैठा है शिकारी को यह द्रिश्य देखकर पस्तावा हुआ शिकारी तुरंत हिरनी को अस्पताल ले गया डाक्टर ने हिरनी के पैर में लगी गोली निकाल ली गोली निकलने से हिरनी स्वस्त हो जाती है शिकारी बहुत खुश होता है वह हिरनी को वापस जंगल में छोड़ाता है हिरनी और छोटा शावक फिर से जंगल में घास खाने लगते हैं प्रिया दोस्तों हमने देखा कि एक जंगल था, जंगल में एक शिकारी शिकार करने के लिए आता है, शिकारी ने एक सुन्दर हिर्णी को देखा, हिर्णी को देखकर ही उसे शिकार करने का मन हुआ, वो एक पेड के पीछे छीप गया, और उसने अपनी बंदुक से हिर्णी क और निसाना लगाया जैसे ही हिर्णी पास आई उसने हिर्णी को गुली मार दी शिकारी हिर्णी के पास कया उसने देखा कि हिर्णी ने एक स्रावक को जन्म दिया है प्यारे दोस्तों मुझे इसका अर्थ कोई बताएगा स्रावक का मतलब होता है छोटा बच्चा शिकारी की गुली हिर्णी के तांग में लगी थी हिर्णी की आखो में से आसु बह रहे थे ये देखकर शिकारी को बहुत पच्चतावा हुआ चात्रो पच्चतावा होना यानि आपको पता है कौन बताएगा मुझे पच्चतावा होना यानि दुख होना सही है शिकारी हिर्णी और उसके बच्चे को इलाज के लिए अस्पताल में ले जाता है डाक्टर ने हिर्णी की तांग में लगी गोली निकाल दी और उस पर मरहम लगा दिया अब हिर्णी ठीक हो गई, श्रीकारी वापस हिर्णी और उसके बच्चे को जंगल में छोड़ाता है बच्चों हमने देखा कि गायल हिर्णी को देखकर श्रीकारी का रिदय परिवर्तन होता है व्यसे ही हमें संसार के सभी प्राणी, पक्षी और जीव जन्तों के प्रती प्रेम, करुणा, समवेदना और दयापूर्ण व्यवहार करना चाहिए प्यारे दोस्तों, अब हम इकाई के अभ्यास का अध्यान करेंगे अभ्यास, प्रश्ण एक, चित्र का अवलोकन करके प्रश्णों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्ण है हमारा इस चित्रपाट में किस पसु की बात है विद्यार्थी मित्रो, आपको चित्र देखना है, उसमें से आपको उत्तर देना है सही बात है आपकी, इस चित्र में हमको हिर्नी की बात की गई है अब दूसरा प्रश्ण देखते हैं, आपने किन-किन पश्वों को देखा है आपकी बात सही है, कौन मुझे बताएगा हाँ, घोडा और सही है, बैल, कौन बोला हाँ, गाय, वक्री, हाथी, बंदर, बिल्ली और उन्ट बिल्कुल, सही जवाब है, इन सार ये पुश्वों को हमने देखा है अब हम तीसरा प्रश्ण देखेंगे जंगल में कौन-कौन से जानवर देखने को मिलते है चलो, सोचिए, कौन मुझे बताएगा हाँ, सही है, जिसके बड़े-बड़े कान होते है वो हाथी, हाँ, ये भी सही है, फिर हिरन, हाँ, लौमडी, बाग एक बाद तो हम बुल ही गए, जंगल का राजा कौन होता है सेर, सही है, ये सब जानवर हमको जंगल में देखने को मिलते है अब हमारा चोथा प्रश्ण है, कि चित्र पाट के आधार पर सब्दों की सुची बनाईए प्यारे दोस्तों, आपको सबी चित्र ध्यान से देखने है और सब्दों की आपको एक सुची बनानी है चलो, आप सब सुची बनाओ, मैं आपको थोड़ा वक्त देता हूँ अरे, तुमने तो पहले ही सुची बना दी लाईए, अब उसको देखते हैं, आपने कौन-कौन से सब्दों की सुची बनाई है हिरनी, शिकारी, जंगल, बंदुह, निशाना, दयालू, गोली, आसु, टांग, शावक, अस्पताल और पशु मित्रो, आपने इस चित्रपाठ में आये कई सारे सब्दों की सुची बनाई है हमें इन सब्दों का वाक्य में प्रयोक करना भी सीखना है तो आईए कुछ उदाहरण देखते हैं यहां आप देख सकते हैं कि एक सब्द आपको दिख रहा है कौनसा सब्द है हिर्नी अब हम इस सब्द का वाक्य में प्रयोक करेंगे आप सोचिए हिर्नी सब्द से हम कौनसा वाक्य बना सकते हैं यह तो बहुत ही सरल सब्द है मैंने जंगल में हिर्नी देखी थी एकदम सही वाक्य है दूसरा सब्द है शिकारी सोचो सोचो हाँ ये भी वाक्य बन सकता है शिकारी ने गाय को अपने बच्चे के पास वापस जाने दिया तीसरा सब्द है जंगल ये सारे सब्द ऐसे है कि आप बहुत ही सरलता से वाक्य बना सकते हैं जंगल से तो कितने वाक्य बन सकते हैं बनाईए बनाईए सोचिये कौन बताएगा मुझे हाँ शेर जंगल का राजा होता है एकदम सही वाक्य है बच्चो और भी कई शब्द है जिनका आप वाक्य प्रयोग कर सकते है प्यारे दोस्तों आपको कहानी पसंद आई न इस कहानी में से आपने कई नए नए शब्द सीखे है अब आप इन नए नए शब्दों का प्रयोग भी कर सकते हैं तो आप इन शब्दों के वाक्य बनाईए किताब का पेज नमबर 3 और 4 पर चित्र दिये गये है वो आपको देखने हैं और उसमें से आपको कहानी लिखनी है मैं आशा करता हूँ कि आप कहानी बनाएंगे और अपने माता-पिता को दिखाएंगे मुझे विश्वास है कि ये चित्रपाठ आपको बहुत पसंद आया होगा धन्यवाद